नमस्कार दोस्तों, medihindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम Fastac ortho capsule का रिव्यू करेंगे, जो Arthritis और दर्द को ठीक करने की एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है। इससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए हुए बेल बटन को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले, जो बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। ये है दोस्तों Fastac ortho capsule, जिसे सिंकाम life science private limited company marketing करती है, जिसका प्राइस सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, जो कि दस कैप्सूल का यह स्ट्रिप है। इस कैप्सूल को आप आसानी से अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। इस कैप्सूल में सलाकी गुगुल, निर्गुंडी, सौंठ, सुराजान, रसना, अश्वगंधा, शिलाजीत, पुनर्नवा, मेथी, हल्दी, हीराबोल, मोचरस, मुलेठी, अजमोड़ा, बाला, गोदंती भस्म, त्रिफला को ऐड किया गया है, जो पूरे आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है और हमारे शरीर के अंदर बिना साइड इफेक्ट के यह बहुत अच्छे से काम करता है। तो आइए दोस्तों अब जानते हैं इस कैप्सूल के बेनिफिट के बारे में कि यह किन किन रोगों में इफेक्टिव है। तो दोस्तों आप इसे यूज कर सकते हैं joint pain, muscular pain, sport injury, arthritis, cervical, low back pain, Jodo k dard, घुटनों के दर्द, मांसपेशियों के खिंचाव, कमर दर्द, एड़ियों के दर्द, गर्दन के दर्द और वात रोग में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यह एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है जिसके कारण इसके आपके शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो आइए दोस्तों अब जानते हैं इसके डोजेस के बारे में। तो दोस्तों इसका एक से दो कैप्सूल दिन में दो बार खाना खाने के बाद इस्तेमाल करना है, या फिर अनुभवी चिकित्सक के परामर्श से आप इस कैप्सूल को ले सकते हैं। दोस्तों यह एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है जिसके कारण इसे आपको लंबा समय तक लेना होगा। आप इसे दो से तीन महीने लगातार खाइए, तभी आपको इसका रिजल्ट अच्छे से समझ में आएगा। यह एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है जिसके कारण इसे आप लंबे समय तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका आपके शरीर पर कोई भी नुकसान नहीं होगा।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कोई सवाल हो तो हमें कमेंट करें। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। टेक केयर, अपना ख्याल रखें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।